जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग CTET Paper 2 के लिए अपना मैथ का प्रीवियस ईयर सीरीज चला रखा है 20 डेज़ के लिए, जिसमें से 3 डेज़ हम लोगों ने अच्छे से लगभग 15 से 20 क्वेश्चंस के अप्रॉक्स डेली के हिसाब से कवर कवर कर लिया है। आज उसी सीरीज़ का अपना फोर्थ डे है, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप प्रीवियस वीडियो जो है देख सकते हैं। कंटिन्यूअस हमने एक करके एक कॉन्सेप्ट के साथ सारी चीज़ों को डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। अगर आप लोग बस ये 20 क्लास भी कंप्लीट कर लेते हैं अच्छे से, तो आपके 20 में से 20 जो थ्योरेटिकल वाले आते हैं, कैलकुलेशन वाले पार्ट आते हैं, वो कंप्लीट कर पाएंगे। और लास्ट में हम एक मैराथन क्लास उसके जो पेडागॉजिकल है उसका ले लेंगे, एक दो में वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो बिना टाइम नुकसान किए आ जाइए आज की क्लास को हम लोग अपने स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए, वैसे ये पहला क्वेश्चन जो है देखने में तो वह काफ़ी इजी है कि केवल रूट निकालना है, लेकिन ये अपने आप में एक टेढ़ी खीर है। अगर आप लोग इसको सही से कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं तो कल अगर जोड़ घटा के करेंगे तो ये लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो आज ये इसको हम देखते हैं कि शॉर्ट वे में कैसे करेंगे, ठीक है। देखिए, हमें दे रखा है रूट अंडर में कितना, 2019, इसका स्क्वायर है, फिर प्लस किया हुआ है 2019 और फिर प्लस किया हुआ है 2020, ठीक है ना। इसका पूरे का हमें स्क्वायर रूट निकालना है। आप लोग ध्यान से अगर देखेंगे तो इतने वाले फैक्टर में, रुक जाओ मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, इसमें और इसमें इन दोनों में 2019 कॉमन हो रहा है, तो आप 2019 को कॉमन ले लो। 2019 आपने कॉमन ले लिया तो यहाँ पे क्या बचा, पावर 2 था तो एक पावर कॉमन हो गई, तो केवल यहाँ पे बच गया आपका 2019, ठीक है ना। और प्लस यहाँ से 2019 में से पूरा 2019 कॉमन जब चला गया तो आपके पास क्या बच गया, 1 बच गया, ठीक है। तो ये इतनी चीज़ें बच गई और प्लस का ये 2020 ये बचा हुआ है आपके पास। अगले स्टेप में देखिए इसको कैसे करेंगे। अब क्या करेंगे, देखिए ये 2019 और 2019 प्लस 1 मिलाकर के 2020 बन गया। तो ये पहला स्टेटमेंट जो लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है 2019 इंटू 2000, ये 20 बन गया, बन गया कि नहीं बन गया, क्योंकि 19 प्लस 1 और फिर प्लस का ये 2020 ऑलरेडी यहाँ पे पड़ा हुआ है आपका, ठीक है। अब देखिए, अब थोड़ा सा और दिमाग लगाएंगे इसमें, क्या और कॉमन कुछ मिल सकता है। ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक तो ये एक टर्म है और ये वाली दूसरी टर्म है, इन दोनों में देखो तो 2020 कॉमन दिख रहा है हमें, ठीक है ना, दिख रहा है ना। तो इनमें से और इसमें से 2020 को हमने कॉमन निकाल लिया तो 2020 कॉमन आ गया। बचा कितना, इसमें से 2020 ये कॉमन निकाला है तो केवल 2019 बचा, तो यहाँ रख दीजिए कितना 2019 और प्लस 2020 में से पूरा आपने कॉमन ले लिया तो यहाँ बच गया 1, ठीक है ना। अब फर्दर जब इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, ये 2020 और प्लस 2019 और एक मिल करके फिर से इंटू में 2020 हो गया। तो अब देखिए आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। 2020 इंटू 2020 है और ये रूट के अंदर है तो रूट के बाहर एक टर्म केवल आ जाएगी, ठीक है ना। तो ये आपका जो आंसर आ जाएगा 2020 इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, रूट के बाहर। लेकिन हमसे ये पूछा क्या, ये तो x की वैल्यू आ गई, ठीक है ना, ये x दे रखा था हर जगह पे, ये x है, ठीक है ना। लेकिन हमसे x नहीं पूछा हुआ है, हमसे पूछा हुआ है टू एक्स माइनस वन। तो आ जाइए कैलकुलेट कर देते हैं। टू एक्स माइनस वन पूछा है तो टू इंटू एक्स की जगह कितना रखोगे, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस माइनस वन कर दीजिए। तो 2020 का डबल करोगे तो 4040 हो जाएगा और एक माइनस कर दोगे तो चार हज़ार थर्टी नाइन, उनतालीस आपका आंसर आ जाएगा, जो कि सी ऑप्शन में दे रखा है, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। I hope पसंद आया होगा इस मेथड से सॉल्व करना, और कभी भी आसान समझ करके इसको कैलकुलेट करने मत लग जाना, अदरवाइज आपके क्वेश्चन आ तो जाएगा आंसर, लेकिन बहुत टाइम लग जाएगा, बहुत लंबा कैलकुलेशन जाएगा, ठीक है। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। इस प, इस टाइप पे हमने एक क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, मतलब प्रीवियस जो सेट हमने किया था उसमें ऐसे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। इसमें कह रहा है निम्न भिन्नों में से बड़ी तथा सबसे छोटी भिन्नों का योग क्या होगा, ये पूछा है, दोनों का सम पूछा है। तो इनमें सबसे बड़ी और छोटी कैसे ढूंढते थे, तो देखिए एक बार मैं यहाँ लिख देता हूँ इन सबको। चार बट्टा नौ और ये है पाँच बट्टा छः और ये है सात बट्टा बारह और ये है आपका ग्यारह बट्टा चौबीस और फिर है आठ बट्टा ग्यारह। कैसे कैलकुलेट करते थे, क्रॉस मल्टीप्लाई करते थे। इन दोनों में अगर पहले चेक करेंगे कौन बड़ा कौन छोटा है, तो ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई कराओ इसका इसके साथ, ठीक है ना। जहां एरो लगाया है इधर वाली चीज़ यहाँ लिखोगे, तो सिक्स इंटू फोर चौबीस आ गया, चौबीस यहाँ रखिए आप। अब नौ पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस इसके नीचे रखिए, तो देखिए चौबीस और पैंतालीस में कौन बड़ा है, पैंतालीस, तो इधर की जो भिन्न है ये बड़ी हो जाएगी। तो इन दोनों में चार बटा पाँच जो है आपका क्या हो गया, सॉरी पाँच बटा छः ये बड़ा हो गया इससे, ठीक है ना। अब इस वाले इसकी तुलना इसके साथ कर लेते हैं, आ जाइए सात बटा बारह के साथ कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई कराइए इसका इसके साथ इसका, तो बारह पच्चीस साठ यहाँ पे हो जाएगा और यहाँ पे छः सत्ते बयालीस यहाँ पे हो जाएगा। बयालीस और साठ में साठ बड़ा है तो फिर से ये पाँच बटा छः जो भिन्न है बड़ी आ गई। अब इसके साथ भी तुलना हो गया, अब पाँच बटा छः की तुलना इस वाले के साथ करेंगे, तो देखिए पाँच बटा छः को तुलना करेंगे किससे, ग्यारह बटे चौबीस से। तो कैलकुलेट कीजिए इसको जरा, चार पच्चे बीस के जीरो, चार सॉरी पाँच चौक बीस के जीरो, कैरी लगे दो, पाँच दूनी दस दो बारह, एक सौ बीस आ गया ये, सही है ना, पाँच चौक बीस जीरो दो, पाँच दूनी दस दो बारह, ठीक है। इसका इसके साथ मल्टीप्लाई करके यहाँ रखा और इसको इसको मल्टीप्लाई करके लिखिए जरा, ग्यारह छक्का छाछठ। अभी भी ये बड़ा आ रहा है तो ये वाली भिन्न फिर से बड़ी होगी पाँच बटा छः, ठीक है। अब पाँच बटा छः की तुलना हम लोग इससे कर लेते हैं, तो पाँच बटा छः की तुलना करेंगे आठ बटा ग्यारह से, ठीक है। तो यहाँ से करेंगे, फिर से देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह पच्चे पचपन आ गया आपका, इधर कितना आ जाएगा, छः अठे अड़तालीस, पचपन और अड़तालीस में कौन बड़ा हो गया, पचपन, तो ये वाली भिन्न बड़ी हो गई। तो सबसे बड़ी जो आपकी भिन्न निकल के आई कौन सी आई है, पाँच बटे में छः। देखिए मुझे सिखाना था इसलिए मैंने एक एक करके यहाँ यहाँ लिखा है। जब लोग आप लोग सॉल्व करोगे ना तो पेपर में ही ऐसे डायरेक्ट फटाफट से कैलकुलेट कर लेना कौन किससे बड़ा कौन छोटा है, ठीक है। पाँच बटे छः आपका सबसे बड़ा मिल गया। अब इसने कहा है सबसे छोटा वाला भी ढूंढो, तो देखिए सब इसी तरीके से सब फिर से तुलना करोगे, जैसे पहले वाले की तुलना इससे किया तो ये चार बटा नौ जो है इससे छोटा आया था पाँच बटा छः से, है ना, चार बटा नौ ये छोटा आया था पाँच बटा छः से, तो पाँच बटा छः तो कट गया। अब इसकी तुलना सात बटे बारह से कर लो, सात बटे बारह से तो बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा और नौ सत्ते तिरसठ हो जाएगा। तो ये अड़तालीस है, ये तिरसठ है, तो ये छोटा हो गया, तो ये वाला छोटा है सात बटे बारह से भी, तो इसके साथ भी काम हो गया। इसी तरीके से इसके साथ फिर इसके साथ चेक करेंगे तो आपको चार बट्टे नौ जो है ये सबसे स्मॉलेस्ट मिल जाएगा, ठीक है ना। तो हमें दोनों चीज़ें मिल गई, सबसे बड़ा क्या मिला, सबसे छोटा चार बटे नौ, सबसे बड़ा पाँच बटे छः। लेकिन हमसे पूछा क्या है, सबसे छोटी भिन्न और सबसे बड़ी भिन्न का योग पूछा है, तो इसका मतलब पाँच बट्टा में छः प्लस चार बट्टा में नौ, ये निकाल दो आप। तो एलसीएम ले लीजिए, कितना आएगा, छः नौ का एलसीएम कितना आता है, छः तरीक अट्ठारह और बारह तो आएगा ना, हाँ अट्ठारह आ जाएगा, ठीक है। अब कितना आ जाएगा, अट्ठारह लिखिए, छः तरीक अट्ठारह तो पाँच तीन पंद्रह, नौ दूनी अट्ठारह तो चार दूनी आठ, तो पंद्रह आठ कितना होता है, पंद्रह पाँच बीस तीन तेईस, ट्वेंटी थ्री बाई एटीन, ये आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। कहाँ दे रखा है, सी ऑप्शन पे दे रखा है, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। I hope ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग चलते हैं अपने अगले क्वेश्चंस पे, इसमें देखते हैं क्या दे रखा है। ये भी देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, अगर देखिए आप ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके नहीं जाते हैं ना तो संभवतः ये एक तो टाइम खाएंगे और पेपर में टाइम का बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आधेतर बच्चों का पेपर ही छूट जाता है, पूरा कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, क्या कह रहा है, what is the reciprocal of x where x की वैल्यू दे रखा है। तो x का रेसिप्रोकल मतलब व्युत्क्रम आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं, पहले दे रखा है दो बटा तीन की पावर, ये x की वैल्यू है, माइनस थ्री दे रखा है, ठीक है, और ये भाग का साइन है तो एक बटा दो की घात में दो है, गुणा में फिर है दो बटा तीन की घात में दो है। इसमें हमसे पूछ रहा है कि x का रेसिप्रोकल, तो सबसे पहले x calculate कर लीजिए, तो x बराबर कितना आ जाएगा। देखिए ये जो पावर आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे माइनस का पावर है, अगर मैं अंदर की भिन्न को उलट दूं तो पावर जो है प्लस हो जाएगी, ठीक है ना। तो इसको आप ऐसे लिख लो, तीन बटा दो की घात तीन, अब ये प्लस हो गई पावर माइनस तीन से। और ये देखिए जो भाग का साइन होता है, अगर उसके आगे वाला जिससे भाग किया जाता है उसका रेसिप्रोकल कर दें तो भाग का साइन गुणा में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। ये कॉन्सेप्ट की क्लास में मैंने डिटेल में बताया हुआ है, अगर आप लोग पकड़ पा रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं पकड़ पा रहे हैं तो जा कर के कॉन्सेप्ट वाली क्लास में अच्छे से देख सकते हैं, पूरा प्लेलिस्ट पड़ी है।
तो यहाँ पे गुणा का साइन लगाएंगे तो एक बटा दो को लिखोगे कितना, दो बटा एक, और इसकी पावर दो है तो यही रहेगा, और इसको एज it is लिख दीजिए दो बटा तीन की पावर दो। अब इसको हम लोग कर लेते हैं सॉल्व, ठीक है, देखते हैं क्या आता है। तीन की पावर तीन सत्ताईस होता है, तीन तरीके नौ तरीके सत्ताईस आ गया यहाँ से, बटा में दो की पावर तीन आठ आ गया, गुणा दो की पावर दो कितना हो गया चार, एक की पावर दो एक ही रहेगा, इंटू, ये देखिए एक ना भी लिखोगे तो चलेगा, लेकिन मैं आप लोगों को क्लियर बताना चाह रहा हूँ कि कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए वन लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब दो की पावर दो करोगे फिर से चार, और यहाँ तीन की पावर दो तो नौ, ठीक है। तो एक मिनट इसको हटाना ही पड़ेगा, यहाँ कर देते हैं, सॉरी ये नौ आ गया, ठीक है। अब सॉल्व कीजिए, नौ से इसको काट दिया तीन बार में, आठ से चार काटा, चार एक कम चार, चार दूनी आठ, और दो से फिर चार चला गया दो बार में, तो तीन दूनी छः, तो x की वैल्यू आ गई आपके पास कितनी, सिक्स आ गई। लेकिन x का क्या पूछा है, रेसिप्रोकल, मतलब वन अपान एक्स की वैल्यू पूछा है, तो सिक्स का उल्टा कर दीजिए वन अपान सिक्स, ये आपका आंसर बन जाएगा। कहाँ दिया है, ए ऑप्शन पे दे रखा है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है। I think यहाँ तक चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब आ जाते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चंस पे, ठीक है। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट आता रहे तो आप लोग कमेंट कर दिया करिए, मैं उस चीज़ को अगली वीडियो में कवर जरूर कर लूँगा, ठीक है ना। अगले क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। बस आप लोग ये ट्वेंटी डेज के क्लास अच्छे से फॉलो कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करके, इतने में ही हो जाएगा आपका ये बीस मार्क्स का, और बाकी जो पैडागोजिकल है वो मैं करवा दूंगा। अच्छा ये देखिए इस टाइप का भी ये क्वेश्चन हमने सॉल्व करा हुआ है पिछले जो प्रैक्टिस लिया था हमने। इसमें देखिए क्या कह रहा है, three point one zero minus two point one minus k की वैल्यू दे रखा है इतना माइनस इतना, तो k minus one minus k पूछा है, ठीक है। आज ये इसको भी सॉल्व भी कर ही देते हैं। Three point one zero one minus, देखिए जब आप लोग पेपर में करोगे ना तो यहीं फटाफट से कीजिएगा, जैसे इसमें से इसको माइनस कीजिएगा और इसमें से यहाँ करके यहीं करिएगा। मुझे आपको समझाना है, चीज़ों क्लियर करनी, इसलिए यहाँ लिख रहा हूँ, ठीक है ना। तो देखिए ये इतना लिख दिया, फिर माइनस का दे रखा है टू पॉइंट वन वन माइनस का वन सॉरी माइनस का के दे रखा है, इज इक्वल टू में दे रखा है आपको कितना, two point six five minus zero point two five six ये दे रखा है। अब पहले हम यहाँ से के कैलकुलेट करेंगे, देन उसके बाद वन माइनस के कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको करते हैं आगे सॉल्व। अब देखिए ये दशमलव के बाद तीन डिजिट है, यहाँ दशमलव के बाद दो डिजिट है, तो एक जीरो लगा के इसको भी तीन पूरा कर लो ताकि आप लोग को कैलकुलेशन करने में ज़्यादा दिक्कत ना आए। सब्ट्रैक्ट करते हैं, वन में से जीरो गया, वन आ गया, जीरो में से एक गया, जाएगा नहीं, कैरी लिया, दस में से एक गया, यहाँ पे नौ मिल गया आपको, यहाँ जीरो बन गया। अब जीरो में से एक नहीं जाएगा, फिर यहाँ से एक ले लिया, दस में से एक गया, फिर नौ, और यहाँ दशमलव लग गया, ठीक है ना। यहाँ तीन में से सॉरी दो में से दो गया, ये जीरो, ये खत्म हो गया। तो आपका ये जो बन गया, एक सेकंड यहाँ मैं रब कर दूँ जरा, ये डेसिमल अच्छे से लगा दूँ, ये रहा आपका डेसिमल, तो zero point nine nine one इतना आ गया और माइनस का के इज इक्वल टू, इसको भी जरा सॉल्व कर लीजिए यहीं पे। अब देखिए दशमलव के बाद इधर दो अंक है, यहाँ दशमलव के बाद तीन है, तो एक जीरो लगा के पहले बराबर कर लो ताकि आसान रहे, ठीक है ना। चलो अब माइनस करते हैं, तो जीरो में से छः गया तो दस, जीरो में से तो जाएगा नहीं, दस में से छः गया चार, यहाँ बच गया, कैरी दे दिया था तो चार बच गया, चार चौदह में से पाँच गया नौ, और यहाँ बच गया पाँच में से दो गया तीन, ये बच गया, और दशमलव ये तो दो ही रहा क्योंकि इसने किसी को कैरी तो दिया नहीं था, तो ये दो रहा, ठीक है ना। इतनी चीज़ें आ गई आपके सामने। अब इस वाले टर्म को पॉइंट नाइन नाइन वन को इधर भेज दीजिए, माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो माइनस के की वैल्यू आ जाएगी two point three nine four और इधर आके ये माइनस हो जाएगा zero point nine nine one. करिए माइनस ज़रा, चौदह में से नौ गया पाँच आ जाएगा, सही चल रहे हम लोग ना। चौदह में से सॉरी चार में से एक गया तो तीन आ गया, ठीक है ना। चार में से एक गया तीन। वैसे देखिए लास्ट डिजिट तीन देख के ही हम दो ऑप्शन को काट सकते हैं, ये दोनों तो आ ही नहीं सकते, जब आएंगे तो यही आंसर में आएंगे, ठीक है। और ये आ गया। अब उसके बाद नौ में से नौ चला गया तो ये ज़ीरो बन गया, ठीक है। अब उसके बाद कितना बचा, तीन बचा, तीन में से नौ जाएगा नहीं, तेरह में से नौ चला गया चार, और यहाँ पे पॉइंट एक बच जाएगा क्योंकि एक कैरी दे दिया था तो वन, ठीक है ना। तो वन पॉइंट फोर जीरो, वैसे देखोगे तो ये भी ऑप्शन कट ही जाएगा क्योंकि जो भी आएगा वन से बड़ा ही आएगा, तो ये वाला ऑप्शन ही बच रहा है, ठीक है। लेकिन ये तो माइनस के की आया, और मैं सॉल्व भी करा देता हूँ, इतने में आप आंसर मार्क करके चले जाइएगा आगे, ठीक है, पेपर में। अब ये आ जाएगा, देखिए आपसे पूछा था किसका, वन माइनस के, तो इधर भी वन लगा दीजिए तो आपको इधर भी वन लगाना पड़ेगा, तो ये आ जाएगा वन माइनस के की वैल्यू, देखिए वन और वन ये जुड़ जाएगा तो टू पॉइंट फोर जीरो थ्री, ठीक है ना, फोर जीरो थ्री, अरे ये फोटो के पास पेन नहीं चलती, फोर जीरो थ्री हो गया, ठीक है ना। ये आपका आंसर हो जाता है, देखिए ये बी ऑप्शन पे दे रखा है, ठीक है। लेकिन जब आप पेपर में करोगे ना तो इतना सारा मत सॉल्व करना, इतने पे ही आंसर दिखने लग जाएगा, आप फटाक से मार्क करना और आगे निकल जाना, ठीक है, क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंस रखेगा आपके पेपर में। इतना हो गया, आ जाइए अगले क्वेश्चंस को अपने देख लेते हैं क्या दे रखा है। ये भी देखिए बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन दे रखा है आपके सामने। इसमें कह रहा है इतने को मानक रूप में निम्न द्वारा व्यक्त किया जाता है, मानक रूप में दिखाना है। मानक रूप क्या होता है, मानक रूप क्लास सेवन्थ एनसीईआरटी का टॉपिक है। इसमें क्या होता है, आपको ना जो टेन की पावर है वो जितनी भी पावर है एक साथ लेकर के डेसिमल को कम से कम स्थान पे लगाना पड़ता है, इसी को मानक रूप कहते हैं। चलो ये मैं करके दिखाता हूँ, अभी आप लोगों को डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है।
देखिए यहाँ पे है कितना, one point two into ten की power three upon twenty four into ten की पावर माइनस फोर, ये था। तो देखिए दस की पावर माइनस चार है, ऊपर जाएगा प्लस बन जाएगा, तो ये आ जाएगा वन पॉइंट टू अपान ये ट्वेंटी फोर रहने दो इसको, ठीक है, इंटू दस की पावर तीन तो ये था, चार ये सात हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। अच्छा एक काम करो, ये जो डेसिमल है ना, दशमलव है वन पॉइंट टू के बीच में वन पॉइंट है ना, तो इसको हटा करके एक पावर कम कर लो, दस से गुणा करना पड़ता है ना, तो ये आ जाएगा बारह बट्टा चौबीस गुणा दस की घात कितना आ जाएगा अब छः बच गया, ठीक है ना। अब इसको काटिए जरा, तो दो बार में चला जाएगा, तो एक बट्टा दो गुणा दस की घात छः, एक बट्टा दो कितना होता है पॉइंट फाइव होता है, तो दशमलव पाँच गुणा दस की घात छः, तो जीरो दशमलव पाँच, ये इसका मानक रूप आ जाएगा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत आसान सा क्वेश्चन था, I hope आप लोगों को चीज़ें समझ आई होंगी। अब आ जाइए अगले क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए ये कि बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन मैं कहूँगा इसको, बहुत ही ध्यान देने की चीज़ें हैं, आप लोग भी ट्राई किया करिएगा क्योंकि मैथ है, इसमें प्रैक्टिस करनी ही पड़ती है। अब देखिए इसमें कह रहा है ये वाला पूरा टर्म दे रखा है इतना बड़ा और इज इक्वल टू what, इनमें से पूछ रखा है क्या होगा, ठीक है ना। तो देखिए सबसे पहले क्या करोगे आप, जरा ध्यान से देखो ये पेपर में ही, अगर मैं क्वेश्चन और बड़ा कर देता हूँ, रुक जाओ ताकि आपको अच्छे से दिख जाए। लो अब आप अब आप लोगों को अच्छे से चीज़ें दिख रही होंगी, ठीक है ना। देखिए ये कह रहा है आपसे कि x square plus y square minus z square का होल स्क्वायर, फिर minus x square minus y square minus z square का होल स्क्वायर। अच्छा आप मुझे ये बताओ, एक आइडेंटिटी आप लोगों ने पढ़ा होगा, याद होगी, एक एक सेकेंड एक सेकेंड, आइडेंटिटी ये है कि a square minus b square ये किसके बराबर होता है, तो ये होता है ए प्लस बी एक ब्रैकेट में और a minus b second bracket में। ये आइडेंटिटी आप लोगों ने बचपन से पढ़ा होगा और एनसीईआरटी में सेवेंथ एट्थ में दे रखा है ये, ठीक है ना। तो जरा आप मुझे ये बताओ, अगर मैं इस पूरे टर्म को ए मान लूं और इस पूरे टर्म को बी मान के चलूं तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का रूप हो जाएगा ये, तो इसको हम फिर इस तरह से लिख सकते हैं। उसी तरीके से ये भी देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला फॉर्म है, तो इसको वापस इस इस तरह से लिख सकते हैं। तो देखो इसको क्या लिखोगे आप, यहाँ से मैं यहाँ कर देता हूँ सॉल्व, तो इसको मैं लिखूंगा a square minus b square की आइडेंटिटी क्या होती है, a plus b into a minus b. तो जरा इसको ओपन करिए a plus b into a minus b से, तो ए प्लस बी तो ये पूरा आ जाएगा आपका, ठीक है। रुको यहाँ थोड़ा रब कर दूँ ताकि ज़्यादा जगह नहीं घेरे ये। देखिए ये आ जाएगा ए प्लस बी, तो ए ए लिखो पहले, ए पूरा आ जाएगा आपका x square plus y square minus z square, a हो गया, प्लस बी, तो प्लस बी की जगह कितना है x square minus y square minus z square, तो x square minus y square minus z square, ये आ गया ए प्लस बी, ये पहला ब्रैकेट हमें मिल गया। <clears throat> इनटू में दूसरा ब्रैकेट क्या कहता है, हाँ, दूसरा ब्रैकेट होता है ए माइनस बी, तो ये वाला रखो x square plus y square minus z square, ये तो एक ही जगह हो गया। माइनस बी करोगे तो ये सबका साइन चेंज हो जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस, यहाँ से देखिए एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस ये प्लस वाई स्क्वायर और ये आ जाएगा आपका प्लस का जेड स्क्वायर, ये दूसरा ब्रैकेट आ गया। चीज़ें I hope आप समझ पा रहे होंगे। इस पूरे को मैंने बी माना हुआ है, इस पूरे को ए माना हुआ है, ठीक है। इसकी तुलना यहाँ से करके मैं यहाँ रख रहा हूँ, बहुत ही छोटी चीज़ है, इस पर कोई डाउट नहीं आना चाहिए I think आप लोग का। अब नीचे आ जाओ, नीचे जरा देखो ये x plus Z है, ये x minus Z है, तो a plus b into a minus b का रूप हो गया, तो इसको आप लिख सकते हो a square minus b square के फॉर्म में। तो ये हो जाएगा आपका x square minus z square और ब्रैकेट, यहाँ ब्रैकेट के बाहर y square as it is रहेगा आपके पास, ठीक है। आगे देखिए अब क्या हो सकता है, इनमें जो कट रहा है उसको काट दो, क्या कटेगा देखिए एक्स स्क्वायर, यहाँ पे जेड स्क्वायर है या वाई स्क्वायर माइनस के साथ है या प्लस के साथ, तो ये कट जाएगा आसानी से, कट गया, ठीक है। इसमें देखते हैं क्या कट जाता है, z square minus z square plus x square minus x square plus, ठीक है। यहाँ तक आ गया, यहाँ तक कोई डाउट नहीं आना चाहिए आपका। अब थोड़ा सा, हाँ, यहाँ पे देखिए आगे क्या करते हैं हम, यहाँ बचा क्या क्या, x square plus x square, दो एक्स स्क्वायर बचा और माइनस दो जेड स्क्वायर बचा यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा two x square minus two z square, एक ब्रैकेट में बच गया, दूसरे ब्रैकेट में क्या बच गया आपका, केवल और केवल टू वाई स्क्वायर, तो ये टू वाई स्क्वायर बच गया। और नीचे क्या था, ये पूरी चीज़ तो नीचे ही थी, क्या, एक्स स्क्वायर माइनस का z square into y square, ठीक है। फर्दर इसको क्या लिख सकते हैं, इन दोनों में देखो तो टू कॉमन बन रहा है, तो टू को बाहर निकाल लीजिए, क्या बच गया, एक्स स्क्वायर माइनस का जेड स्क्वायर बच गया इंटू टू वाई स्क्वायर ये बच गया। नीचे तो यही चीज़ें पूरी लिख दीजिए, x square minus z square और इंटू में वाई स्क्वायर। पेन का थिकनेस ठीक है ना, ठीक है, ये आ गया। <clears throat> अब जरा ध्यान से देखो, इस वाई स्क्वायर से ये वाई स्क्वायर कट जाएगा, x square minus z square, x square minus z square, पूरा ब्रैकेट कट जाएगा। बचा क्या, दो, यहाँ पे दो इंटू दो, तो दो इंटू दो आपका चार बच गया, चार आपका आंसर हो जाएगा, जो कि बी ऑप्शन पे दे रखा है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था, आप लोग थोड़ा पेपर में और स्पीड में सॉल्व कीजिएगा, मुझे सिखाना था इसलिए चीज़ें इस तरह से बताना पड़ रहा है। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखते हैं इसमें क्या कहना चाह रहा है ये।
अच्छा देखिए, ये बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन अलजेब्रा से आपके पूछे जाते हैं। इसमें कह रहा है निम्न व्यंजक में एक्स स्क्वायर और एक्स के गुणांकों का योग क्या है ये बता दीजिए हमें। किसके गुणांक आप लोग समझते हैं, कोफिशिएंट की बात कर रहा है, <coughs> इंग्लिश में बता देता हूँ। What is the sum of coefficients of x square and x in the following expressions, ठीक है ना। इसमें आपसे पूछ रहा है। देखिए जब भी हमें किसी का कोफिशिएंट पता करना होता है तो सबसे पहला हमें काम करना पड़ता है कि इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख लो। सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखने का मतलब होता है इस ब्रैकेट का मल्टीप्लाई इसके साथ, इस ब्रैकेट का मल्टीप्लाई इसके साथ। लेकिन मैं पेपर वाले तरीके से इसका सॉल्यूशन करना चाहूँगा। देखो क्या करोगे आप लोग, इस तरह से पूरा सॉल्व मत करना। हमसे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पूछा है और एक्स का, ऐसी चीज़ें का केवल मल्टीप्लाई करो जिससे केवल एक्स स्क्वायर और एक्स बन रहा हो, ठीक है ना। तो देखिए जरा, अगर इस x का टू एक्स स्क्वायर में मल्टीप्लाई करोगे तो टू एक्स क्यूब बन जाएगा, जिसका कहीं इस्तेमाल ही नहीं है, तो ये इग्नोर मारो, मत लिखो। x का मल्टीप्लाई x से करोगे एक्स स्क्वायर आएगा, इसको लिखो, तो एक्स स्क्वायर आ गया इसका मल्टीप्लाई करके। फिर x का मल्टीप्लाई माइनस पंद्रह में किया तो माइनस पंद्रह एक्स आ गया, माइनस पंद्रह एक्स आ गया। ये अपने काम का है। एक्स स्क्वायर और एक्स वाली टर्म केवल लिख रहा हूँ, ठीक है। I hope इतना तो पकड़ पा रहे होंगे आप लोग, ठीक है ना। तो ये हो गया। अब उसके बाद माइनस टू का मल्टीप्लाई ऐसी जगह करो जहाँ से केवल एक्स स्क्वायर और एक्स बन पाए। तो माइनस टू का मल्टीप्लाई यहाँ करोगे तो एक्स स्क्वायर बनेगा, नो डाउट। तो minus plus minus two two जा फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा यहाँ से। और माइनस टू का एक्स से कर सकते हो, करेंगे तो माइनस टू एक्स आ जाएगा। माइनस टू का पंद्रह में करके अपने काम की चीज़ नहीं मिलेगी तो मत करो, यहीं छोड़ दो, ठीक है। यहाँ हो गया। अब यहाँ पे आ जाओ, इसका मल्टीप्लाई हम लोग यहाँ पे करेंगे, तो यहाँ माइनस लगा लो। कंफ्यूजन है तो यहाँ ब्रैकेट लगा के सॉल्व करो ताकि माइनस प्लस में कोई गलती ना करो, ठीक है। तो x का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर में करोगे क्यूब की टर्म आएगी, किसी काम के नहीं है अपने, छोड़ो, इग्नोर मारो। x का मल्टीप्लाई 11 से करोगे तो ग्यारह एक्स स्क्वायर, अब तक तो पकड़ लिए होगे कि मैं क्या करवाना चाह रहा हूँ। ग्यारह एक्स स्क्वायर और ये आ जाएगा प्लस का आपका दस एक्स, ये पहली टर्म हो गया। अब दो से मल्टीप्लाई करो, दो एक्स स्क्वायर और दो और ग्यारह हो जाएगा बाईस एक्स प्लस का ट्वेंटी टू एक्स। दो का दस में करोगे गुणा बीस आएगा, कहीं काम नहीं है हमें, छोड़ दो, ठीक है। अब इसको और थोड़ा सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख लो, ब्रैकेट ओपन करके, ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पंद्रह एक्स माइनस चार एक्स स्क्वायर और माइनस टू एक्स। सारे देखो बाहर ब्रैकेट के अगर माइनस होता है अंदर सबके साइन बदल जाते हैं, तो ये आ जाएगा माइनस ग्यारह एक्स स्क्वायर और माइनस दस एक्स Minus two x square minus twenty two x, ठीक है ना। अब देखिए सबके एक्स स्क्वायर वाले के कोफिशिएंट को एक जगह रख दो और एक्स वाले कोफिशिएंट को एक जगह लिख दो। तो एक्स स्क्वायर वाले के कोफिशिएंट पहले मैं लिखता हूँ, देखो क्या क्या आ रहा है। यहाँ से वन आ गया, ठीक है, और यहाँ से माइनस चार आ गया, ठीक है, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है माइनस ग्यारह आ गया, और यहाँ से आ जाएगा माइनस टू, ठीक है। ये सारे आ गए हमारे एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट। कितना हो गया, सबको ऐड करो जरा, माइनस वाले को ऐड करो जरा, ग्यारह चार पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह में से एक गया सोलह, वो भी माइनस का, माइनस का सोलह आ गया किसका, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट टोटल। अब एक्स वाले को ढूंढो जरा, अलग कलर का पेन ले लूँ, लो, माइनस पंद्रह एक तो मिल गया, तो एक्स का कोफिशिएंट हमें निकालना है ना, माइनस पंद्रह मिल गया यहाँ पे, ठीक है, एक मिल गया माइनस टू वाला, और क्या मिल गया माइनस दस मिल गया, और मिल गया माइनस बाईस। सबको ऐड करो जरा, कितना हो जाएगा, पंद्रह दो सत्रह दस सैंतीस और दो उनचास, माइनस फोर्टी नाइन आ गया, ठीक है ना। ये आ गया एक्स का कोफिशिएंट, ये आ गया एक्स स्क्वायर का। और आप लोगों से पूछा क्या गया था, इन दोनों का सम, तो 16 में उनचास ऐड करो, नौ छः पंद्रह, लास्ट में पाँच दिखा और माइनस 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 ही रहेगा, तो यही एक दिख रहा है आंसर, यही आपका आंसर बन जाएगा माइनस सिक्सटी फाइव। कितना यहाँ लिख देता हूँ, कितना माइनस सिक्सटी फाइव, ठीक है ना। माइनस सोलह और माइनस उनचास करोगे तो माइनस पैंसठ आता है, ठीक है, करेक्ट आंसर हो गया। इसी तरीके से आप लोग पेपर में करोगे, करने को तो सारे बच्चे करेंगे, लेकिन जो स्पीड में करेगा वही जीतेगा, ठीक है ना। तो अगर पसंद आ रही है क्लास तो दोस्तों को शेयर भी कर दो, कोई कंपटीशन की बात नहीं है, सबके क्वालिफाई हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, समीकरण इतने का हल निम्न समीकरण का भी हल है। अच्छा, ये समीकरण को हल करना है, चेक करना है कि ऐसा ही हल किसका और है। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करोगे, सबसे पहले कैलकुलेट करके y की वैल्यू निकालो और फटाफट से ऑप्शन में रख रख के चेक कर लो कौन सा सेटिस्फाई हो रहा है, वो आंसर हो जाता है, ठीक है ना। तो आ जाइए क्वेश्चन यहाँ कॉपी करता हूँ, y प्लस सिक्स बटा four plus y minus three बटा five is equal to five y minus four बटा एट, ठीक है। कैसे सॉल्व करते हैं, एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं, ठीक है। एलसीएम ले लीजिए आप, ली ब्लैक से करता हूँ, पाँच और चार का एलसीएम आ गया बीस, ठीक है, और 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 तो आ जाएगा देखिए चार पच्चे बीस, तो ये पाँच वाई और प्लस पाँच छः तीस, ये तीस बन गया, प्लस पाँच चौक बीस, चार बार जाएगा तो चार वाई और माइनस तीन चौक बारह। यहाँ तक चीज़ें समझ गए होंगे, एलसीएम लेना तो आता होगा। बराबर पाँच वाई माइनस चार बट्टा आठ, तो ज़रा इसको काट लो चार से, चार दूनी आठ, चार पच्चे बीस, ये आ गया। अब इसको सिंप्लीफाई करो, पाँच वाई चार वाई नाइन वाई हो गया, नाइन वाई, और ये तीस में से बारह चला गया, तीस में से दस गया तो बीस और दो और चला गया तो अट्ठाईस, प्लस का अरे रे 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 अट्ठाईस क्यों होगा, तीस में से दस गया तो बीस, बीस में से दो गया तो अट्ठारह बनता है ना, बता दिया करो। ये आ गया आपका प्लस का अठारह, ठीक है। नाइन वाई प्लस एटीन हो गया यहाँ पे, बटा में पाँच ये है बराबर, राइट साइड में कितना आ जाएगा पाँच वाई माइनस चार बटा में दो, ठीक है। ये बड़ा स्पेस लेता है भैया, एक सेकेंड, इसको मैं यहाँ करता हूँ, पेन चलती है तभी, ठीक है। ये आ गया, नीचे में इसके दो है। अब इसका कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो इसका इसके साथ, तो ये आ जाएगा नौ दूनी अठारह वाई प्लस नौ दूनी सॉरी अठारह दूनी छत्तीस बराबर पच्चीस वाई माइनस पाँच चौक बीस, ये हो गया। अब वाई वाली टर्म को एक साथ ले लो, ये सही है ना, पाँच पच्चीस पच्चीस होगा ना, यहाँ पे पच्चीस वाई होगा, ठीक है। तो देखिए पच्चीस वाई इधर अट्ठारह वाई है, अट्ठारह वाई वाले को राइट साइड भेज दीजिए तो पच्चीस में से अट्ठारह हो जाएगा ना, पच्चीस वाई माइनस का अट्ठारह वाई, बीस को इधर ले आओ तो छत्तीस प्लस का बीस, ठीक है। तो बताओ कितना हो जाएगा, पच्चीस में से अट्ठारह चला जाएगा तो कितना होगा, अट्ठारह दो बीस और पाँच दो सात, सात वाई बच गया आपका। और ये बताओ छत्तीस प्लस बीस, छत्तीस प्लस बीस छप्पन हो जाता है, तो सात से काट दो आठ बार में, वाई निकल करके आपके पास आ गया कितना, आठ आ गया, ठीक है ना। अब हमें क्या कह रहा है कि इसके हल के लिए जो इसका हल आया, इसका हल तो y equal to आठ आ गया, कह रहा है इन चारों ऑप्शन में से किसका और ये हल है। तो अब क्या करोगे आप ना, सिंपली y की वैल्यू आठ रख रख के चेक करो कौन से सेटिस्फाई हो रहे हैं। यहाँ आठ रखते हैं, आठ पाँच तेरह बटा दो, ये तेरह बटा दो बन गया, ये एक बटा चार प्लस आठ तीन ग्यारह बटा पाँच, एलसीएम लोगे तो ये नहीं बन पाएगा, लगभग ये ज़्यादा बन रहा है, ये कट गया। यहाँ पे रखिए सी ऑप्शन में, देखिए अब यहाँ पे रखोगे आप y की जगह कितना आठ, तो आठ में से पाँच गया तीन बटा दो, राइट साइड करो एक बटा दो प्लस y की जगह आठ में से तीन गया पाँच बटा पाँच, तो ये कट के एक बन गया, तो तीन बटा दो लेफ्ट में आ रहा है, राइट में भी अगर यही आएगा तो ये सही हो जाएगा। तो एक बटा दो प्लस एक, तो एक में आधा जुड़ेगा तो डेढ़ होता है, डेढ़ को तीन बटा दो लिखते हैं, तो ये भी तीन बटा दो बन गया, ये भी और ये भी। एल एच एस बराबर आर एच एस हो गया, इसका मतलब सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ तक हो गया क्वेश्चन अपना। अब आ जाते हैं अपने आगे के क्वेश्चंस पे, देखते हैं आगे क्या कह रहा है। गला दर्द कर गया, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है ना, बड़ी मेहनत हो जा रही है। देखिए अगला क्या कह रहा है हमसे, एक कैलकुलेटर को 980 में बेचने पर एक व्यक्ति को छः सही दो बटा तीन प्रतिशत की हानि होती है, इसको कितने रुपए में बेचे ताकि उसे लाभ आठ प्रतिशत प्राप्त हो। अच्छा देखिए लाभ हानि में बहुत चीज़ें याद रखनी पड़ती है, आपको याद है कि नहीं मुझे नहीं पता। ये देखिए ये हानि दे रखा है छः सही दो बटा तीन प्रतिशत की हानि है ना, इसका अगर आप रेशनल में बदलोगे तो ये आता है एक बटा पंद्रह, आप लोग कंफ्यूज होंगे कि ये कैसे आएगा, तो मैं कर देता हूँ फिलहाल। छः त्रिक अट्ठारह और दो बीस, तो बीस बट्टा तीन आ गया, और प्रतिशत का मतलब होता है एक बट्टा सौ। सॉल्व कीजिए, एक जीरो कट गया, दो से काटिए पाँच बार में, तो ये देखिए एक बटा तीन पच्चे पंद्रह, एक बटा पंद्रह मिल गया। ये हानि को दिखा रहा है ना, एक बटा पंद्रह। जब ये दिखाता है आप जो प्रतिशत हानि होती है और उसको आप पी बाई क्यू में कन्वर्ट कर लेते हो, तो जो नीचे आता है ना ये सीपी होता है, क्रय मूल्य होता है किसी वस्तु का, और ये ऊपर जो होता है ये हानि होता है। तो मतलब पंद्रह रुपए की कोई सामान था तो एक रुपये के हानि होता है उस पर। छः सही दो बटा तीन का प्रतिशत का मतलब हो गया पंद्रह रुपए के सामान को एक रुपये की हानि पे बेचा गया। तो बताओ इसका एसपी कितना आएगा? पंद्रह रुपये में खरीदे थे आप, एक रुपये का नुकसान हुआ तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया? चौदह रुपया ही तो होगा, तभी तो एक का नुकसान होगा। तो आपने चौदह रुपये में बेचा, लेकिन ये कह रहा है कि उसने बेचा नौ सौ अस्सी रुपये में, इसका मतलब चौदह की वैल्यू कितनी है? चौदह की वैल्यू जो है नौ सौ अस्सी है। ये है कितने गुना है ये? चौदह सत्ते सत्तर गुना है ये, ठीक है ना। और आपको निकालना किसकी वैल्यू है? मूलधन की। मूलधन पंद्रह है तो पंद्रह की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पंद्रह, चौदह की वैल्यू नौ सौ अट्ठानवे, तो पंद्रह की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चौदह का सत्तर गुना नौ सौ अस्सी, पंद्रह का सत्तर गुना कितना होता है? एक सौ, एक हज़ार पाँच, एक हज़ार पचास हो जाएगा। मैं कैसे जल्दी खैर कर रहा हूँ, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और एक जीरो लगा दो, ठीक है। ये बात बन गई आपकी पंद्रह की। तो मूलधन आपके पास इतना आ गया एक हज़ार पचास, ठीक है ना। अब इस पे आप इसको खरीदना क्या करना है, आठ प्रतिशत फायदा चाहिए, मतलब इसको बेचेगा आप एक सौ आठ प्रतिशत पे, इसका एक सौ आठ प्रतिशत निकाल लीजिए, एक हज़ार पचास का एक सौ आठ प्रतिशत। चाहे तो इसका आठ प्रतिशत पहले निकालो फिर इसमें जोड़ो, या डायरेक्टली आप एक सौ आठ प्रतिशत निकाल दो तो भी आंसर बन जाता है। बट्टा में सौ हो गया। अब देखो एक जीरो से तो एक जीरो कट गया, ठीक है। आठ पच्चीस चालीस, लास्ट में आठ पच्चीस चालीस बनेगा और नीचे दस, तो एक जीरो तो कट जाएगा। लास्ट में चार आना चाहिए आंसर के, ये कट गया आंसर, ये कट गया, अभी भी दो आंसर है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा और कैलकुलेट कर लेते हैं। आठ पच्चीस चालीस, यहाँ जीरो है तो एक ही चार आएगा, यहाँ दो चार दे रखा है तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कैलकुलेट करके भी देख लेना, एक सौ पाँच गुणा में एक सौ आठ कर दीजिएगा, एक सौ आठ डिवाइडेड बाई सौ, आप लोग कैलकुलेशन भी करोगे तब भी ग्यारह चौंतीस ही आएगा, ठीक है ना। और अगर आप लोग भी चाहते हैं ये लास्ट डिजिट मेथड या अदर जो मैं डायरेक्ट यूज करता हूँ वो भी सीखना, तो उसके लिए भी मैं क्लासेस लाने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बहुत सारी कुछ मैं चीज़ों में बताने वाला हूँ इसमें मैथ वगैरह में। यहाँ तक हो गया अपना।
अच्छा, अब देखिए ये भी एक अच्छा सा क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि यदि थ्री एक्स प्लस एक बटा दो एक्स बराबर पाँच है तो इतने का मान क्या होगा। अरे बाप रे, ये भी है। देखिए तो अभी देखिए हमें इसमें स्क्वायर के फॉर्म में पूछा है, यहाँ बिना स्क्वायर का है। जब भी ऐसी चीज़ें दिखें आपको कि एक जगह स्क्वायर के फॉर्म में आंसर पूछ रहा है और आपके पास बिना स्क्वायर का है, तो बिना सोचे समझे पहले स्क्वायर में जाइए, और अगर आप इस वाले टर्म के स्क्वायर में जाने की कोशिश करेंगे तो आपको दोनों साइड स्क्वायरिंग करनी पड़ेगी। तो चलिए इसका भी स्क्वायर कर दीजिए और इसका भी स्क्वायर कर दीजिए, तो ये बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाली टर्म। तो ये आपका निकल करके आ जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा चार एक्स स्क्वायर, ठीक है, बराबर पाँच का स्क्वायर करोगे तो पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। अरे रे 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 रे, फार्मूला भी तो लगाना है, इतना पे क्यों छोड़ रहा हूँ मैं। और प्लस टू ए बी तो होगा, टू इंटू ए की जगह नाइन एक्स इंटू बी की जगह एक बटा दो एक्स, तो एक्स से एक्स कट गया, दो से दो कट गया, ये ए की जगह तीन रहेगा, तीन है, ठीक है, बराबर पच्चीस हो जाएगा, ये पच्चीस हो गया, ठीक है। यहाँ तक चीज़ें समझ गए होंगे, एक्चुअली मैं थक गया अब। अब देखिए क्या है, इधर आगे सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा नाइन एक्स स्क्वायर प्लस एक बटा चार एक्स स्क्वायर। अब ये तीन यहाँ पे केवल बचा है, तीन को इधर माइनस कर दो, पच्चीस में से तीन गया तो बाईस आ जाएगा, ठीक है ना। अब हमसे पूछा किसकी वैल्यू है, तीन एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स स्क्वायर का इनवर्स पूछा है, तो इसको ऐसे लिख लो, तीन एक्स स्क्वायर प्लस ये पावर माइनस वन है तो इसको लिख लो वन अपान बारह एक्स स्क्वायर। नौ को तीन बनाना है इसको, ये तो सारे सबको क्या करोगे, तीन से भाग कर दो इस पूरी इक्वेशन को, एक सेकंड, इस पूरी इक्वेशन को तीन से भाग कर दो, इसको भी तीन से भाग कर दो, इसको भी तीन से भाग कर दो, इसको भी तीन से भाग कर दो, तो ये आ जाएगा तीन एक्स स्क्वायर, ये कट, ये सीधा मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ जाएगा three x square plus one upon तीन चौक बारह एक्स स्क्वायर बराबर बाईस बटा तीन। यही आपसे पूछा हुआ था, three x square plus one by twelve x square, three x square by one by twelve square, तो बाईस बटा तीन कहाँ दे रखा है, अरे अच्छा अच्छा अच्छा, ये इस फॉर्म में दे रखा है, इसको भाग दे दो, तीन से इसको भाग दोगे, तीन सते इक्कीस, एक बटा तीन, सात सही एक बटा तीन, ए ऑप्शन में दे रखा है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चंस हैं, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे इसी में। मैंने पूरा पेपर ले रखा है, पूरा आपके सारे चैप्टर कंफर्म हो जाएंगे जो भी फार्मूले वगैरह हैं। देखिए एक बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, बात हो तो मैं फटाफट से करते हैं। त्रिभुज पी क्यू आर बना देते हैं, पी क्यू आर कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा क्यू आर, क्यू आर कहाँ है भाई, क्यू आर को टी तक बढ़ाते, ये रहा क्यू आर, इसको टी तक बढ़ा दो, ये रहा टी, बढ़ा दिया, कोई नहीं। क्यू आर को टी तक बढ़ाया जाता है और भुजा पी क्यू को एक्स तक, ये रहा पी क्यू, इसको बढ़ा के कर दो एक्स तक, यहाँ लिया दिया, बढ़ाया जाता है। यदि एंगल पी आर टी 136 है, कहाँ है पी आर टी, ये दे रखा है 136 डिग्री, ठीक है, तथा एंगल आर क्यू एक्स 104 है, आर क्यू एक्स ये वाला एंगल दे रखा है 104 डिग्री। तो पूछ रहा है एंगल पी का पूरक पूछ रहा है आपसे, एंगल पी नहीं पूछ रहा है, इसका पूरक पूछ रहा है। ये मान लो थीटा है, तो पूरक क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। किसी भी एंगल का पूरक होता है उसको 90 में से घटा करके, दो एंगल, देखो पूरक की डेफिनेशन होती है कॉम्प्लीमेंट्री का, ऐसे दो एंगल का सम जिसका 90 होता है उन्हें एक दूसरे का पूरक बोला जाता है। तो 90 माइनस पी हमसे पूछा जा रहा है, क्योंकि यही इसका पूरक होगा, पी का पूरक 90 में से घटाने के बाद आता है कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है ना। अच्छा मुझे बताओ तो ये कितना आ जाएगा, पेन चेंज कर देता हूँ मैं ज़रा, ये कितना आ जाएगा, ये 104 है और एक लाइन पे पूरा एंगल सम 180 होता है, तो 104 सॉरी 180 में से 104 घटाओ ज़रा, आपने 180 में से 104 घटाना है ना, तो 100 तो ऐसे ही घट गया, 80 में से 4 घटा दो, 80 में से 4 गया 76, ये आ गया 76। ये कितना बचेगा, ये भी लीनियर होगा, 136 है तो ये 180 में से 136 घटाओ, 100 से 100 चला गया, और 136 में ऐसा क्या जोड़ें कि ये बन जाए 180, 36 में 4 जोड़ेंगे 40, और 40 और जोड़ेंगे तो 80, 44 आ जाएगा। ये कैलकुलेशन वगैरह कर लीजिएगा, बहुत आसान है, ठीक है। अब उस हिसाब से बताओ ये एंगल कितना आ जाएगा, तीनों एंगल का सम 180 होता है, तो 76 प्लस 44 ये कितना बन गया, छः चार दस के जीरो और सात चार ग्यारह एक बारह, एक सौ बीस बन गया। इन दोनों का सम 120 बन रहा है, तो ये बचा हुआ कितना हो जाएगा, तीनों का 180 होता है, तो 120 में क्या जोड़ोगे कि 180 आ जाए, तो 60 जोड़ोगे तभी तो आएगा, ये 60 हो गया, ठीक है। P की वैल्यू हमें पता चल गई 60 डिग्री, ठीक है। लेकिन इसका पूरक क्या हो गया, 90 में से माइनस कर दीजिए, तो 90 माइनस साठ बराबर 30, 30 डिग्री इसका आंसर हो जाएगा। कहाँ दे रखा है, ए ऑप्शन पे दे रखा है, ठीक है। कोई भी डाउट आता है तो कमेंट करके बताइएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको फिर से पढ़ा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं मुझे। देखिए कॉम्प्लीमेंट से ही एक और क्वेश्चन आ गया, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन। इसमें कह रहा है एक कोण x का पूरक कोण 4x के संपूरक के बराबर है, ठीक है, और कोण y का संपूरक अप, अपने पूरक का 4 गुना है, तब x plus Y निकालना है। क्या कह रहा है, इंग्लिश में देख लेते हैं। क्या the complementary angle of x is equal to the supplementary. चलो complementary angle of x, x का कॉम्प्लीमेंट्री कितना हो गया, 90 माइनस एक्स।
ये मिल गया। Complementary angle of x is equal to the supplementary angle of four x. Four x का सप्लीमेंट्री कितना हो जाएगा, <clears throat> सप्लीमेंट्री मतलब 180 में से माइनस करो, 180 माइनस फोर एक्स, क्या कह रहा है, the supplementary angle of four x, complementary of x is equal to supplementary of four x, ठीक है, ये एक इक्वेशन बन गई अपने सामने। And the supplementary angle of y, supplementary angle of y मतलब 180 minus y, supplementary angle of y is four time its complementary angle, तो y के कॉम्प्लीमेंट्री का चार गुना है, तो y का कॉम्प्लीमेंट्री हो गया नाइन माइनस वाई, इसका चार गुना तो चार से गुना कर दो, ठीक है ना, इतना हो गया, ये इक्वेशन टू हो गई। अब आपसे x प्लस वाई पूछा है, यहाँ इसको सॉल्व करके x निकाल लीजिए, इसको सॉल्व करके y निकाल लीजिए, बन गया काम। आ जाइए इसको सॉल्व करते हैं, ये आ जाएगा, देखिए यहीं कर देता हूँ, ये माइनस एक्स होगा, इधर चार एक्स है, चार एक्स को इधर ले आएंगे, प्लस का चार एक्स हो गया, चार एक्स में से एक गया तो तीन एक्स बचा इधर, ठीक है, बराबर नब्बे इधर इधर एक सौ अस्सी है, ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो एक सौ अस्सी में से नब्बे चला गया तो नब्बे बच गया, काट दो इसको, तीस आ गया। तो x की वैल्यू पता चल गई कितना है, थर्टी डिग्री। इन दोनों को इसी तरीके से सॉल्व कर लेते हैं, अच्छा यहाँ कर देता हूँ, तो एक सौ अस्सी देखिए चार से, चलो सॉल्व कर देता हूँ, एक सौ अस्सी माइनस का y बराबर नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ माइनस चार वाई, ये चार वाई इधर जाएगा, एक वाई घट जाएगा, तीन वाई बराबर तीन सौ साठ में से एक सौ अस्सी गया तो फिर से एक सौ अस्सी बचा जाता है, तीन से काटो, तीन छः अट्ठारह, साठ आ गया, y की वैल्यू मिल गई साठ डिग्री। तो x प्लस वाई कितना हो गया, साठ तीस नब्बे डिग्री हो गया, जो कि बी ऑप्शन में दे रखा है, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, बहुत बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, ठीक है। आगे क्या क्वेश्चन दे रखा है, इसको भी मैं करा ही देता हूँ, क्योंकि अब जब हम सीरीज चला रखे हैं तो इसको पूरा कंप्लीट करेंगे। कह रहा है चतुर्भुज ए बी सी डी, ठीक है भाई बना देते हैं ए बी सी डी, पहले चतुर्भुज ही बना देते हैं। लो ए बी सी डी, ये चतुर्भुज बन गया। एंगल सी दे रखा है बहत्तर डिग्री, कहाँ है सी, ये रहा आपका seventy two degree. And angle D eighty degree, ये दे रखा है आपका अस्सी डिग्री। एंगल ए और बी के समद्विभाजक, इसका समद्विभाजक और इसका समद्विभाजक निकाल दो। चतुर्भुज के अंतः बिंदु पी पर मिलते हैं, तो यहाँ पी पे मिल गए, तो एंगल ए पी बी बता दो, ए पी बी ये एंगल पूछ रहा है आपसे, ठीक है ना। बहुत सिंपल सा है, किसी भी चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग कितना होता है, तीन सौ साठ। ये मान लो एक्स है, ये भी एक्स है, सॉरी ये वाई है, तो ये समद्विभाजक है, तो इधर वाला भी एक्स होगा और इधर वाला ये भी वाई होगा, ठीक है ना। तो चारों अंतःकोणों का योग करो जरा, एक्स और एक्स टू एक्स हो गया, तो two x plus two y plus अस्सी प्लस बहत्तर, अस्सी प्लस बहत्तर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, तीन सौ साठ होता है। ये याद रखना, किसी भी क्वाड्रिलेटरल के चारों एंटायर एंगल का सम थ्री सिक्सटी होता है, ठीक है। इन दोनों में से दो कॉमन ले लो, तो x प्लस वाई ये आ गया, अस्सी बहत्तर को उधर ले जाके माइनस कर दो, तीन सौ साठ, अस्सी प्लस बहत्तर कितना होता है, आठ, अस्सी प्लस अस्सी एक सौ साठ हो गया, एक सौ साठ में से आठ माइनस कर दो तो एक सौ बावन माइनस एक सौ बावन कितना बन जाएगा ये बताइए। तीन सौ साठ में से एक सौ बावन चला गया तो तीन सौ साठ में से सौ चला गया, दो सौ बचा, दो सौ साठ में से केवल बावन जाना है, साठ में से बावन घटा दो तो एक सौ आठ, ये एक सौ आठ आ गया। किसकी वैल्यू आ गई, टू एक्स प्लस वाई की वैल्यू एक सौ आठ आ गई। और तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो से भाग दे दो, एक सौ आठ का आधा कितना होता है, सौ का आधा पचास और आठ का आधा चार, चौवन आ जाएगा, ये चौवन बन जाएगा। कैलकुलेशन ज़्यादा फास्ट कर रहा हूँ क्या, ये फिफ्टी फोर डिग्री आ जाएगा आई थिंक, हाँ चौवन आ जाएगा ना। यहाँ पे दस में से दो गया आठ ही सही है, पाँच से जीरो ठीक है, एक सौ आठ क्यों आएगा, दो सौ, यहाँ पे दो आना चाहिए, दो सौ आठ है, तभी तो मैं कह रहा हूँ कुछ तो दिक्कत हो रही है। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, आराम से कैलकुलेशन कर देता हूँ, थक गया हूँ लेकिन कोई बात नहीं है, <clears throat> सॉल्व करवा देता हूँ इसको। यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा आपका दस में से दो गया आठ, बचा पाँच में से पाँच गया जीरो, तीन में से एक गया दो, ठीक है ना, दो सौ आठ होगा। दो सौ आठ का आधा कितना हो जाएगा, सौ, एक सौ चार, ठीक है ना। ये बन गया आपका x प्लस वाई की वैल्यू। जब ये एक सौ चार यही हो गया, ये और ये x प्लस वाई इतना मिला के एक सौ चार हो गया, तो ये बचा हुआ कितना हो गया, एक सौ अस्सी में से माइनस कर दो एक सौ चार, तो एक सौ अस्सी, क्या लिख रहा हूँ मैं भी, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ चार, तो दस में से चार गया छः, सात, छिहत्तर डिग्री आ गया। कहाँ दे रखा है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आगे एक दो क्वेश्चन और है जिनको हम अगली क्लास में लेंगे, मैं थक गया हूँ, आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना। और वैसे ये होमवर्क में है, ट्राई कीजिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। इसका जो आंसर आना चाहिए कितना आएगा, कैलकुलेट करके बताना कितना आंसर आएगा, ठीक है। आज की क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, उसमें एक क्वेश्चन और है, ये भी दिखा देता हूँ, इसको भी आप लोग कोशिश कीजिएगा सॉल्व करने का। इसका वैसे डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। और फिर मिलेंगे हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ठीक है। इसी तरह से आप लोग चीज़ों को करते रहिए, अपने सिलेबस को कंप्लीट करते रहिए, बहुत ही जल्द आप लोगों का सारा सिलेबस मैं कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। Okay, bye bye, take care, thank you so much.